हम सबने बचपन में अलग अलग तरह की कोल्ड ड्रिंक्स ज़रूर पी है, कभी मैंगो फ्रूटी, कभी लिमका, कभी Coca-Cola, जैसा कई सारे ब्रांड्स हुआ करते थे। लेकिन हमें इनके पीछे की पॉलिटिक्स, ईगो और कट थ्रोट कंपटीशन के बारे में बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं है, जहाँ पे कई सारे प्लेयर्स आए और मार्केट छोड़ के चले भी गए और उसमें से सिर्फ कुछ ही सरवाइव कर पाए। तो इस वीडियो में हम पूरा टाइम ट्रेवल करेंगे India का पूरे Cola Wars के ऊपर। तो India में जो ड्रिंक्स की शुरुआत होती है वो सबसे पहले मुंबई में 1837 में किया था हेनरी रोजर्स ने, रोजर्स नाम का एक सोडा ड्रिंक बना के। इसके बाद वो मार्केट में काफ़ी चलने लगा। तो इनको देख के कुछ पारसी बिजनेसमैन ने सोचा कि हम भी Business करना शुरू करते हैं, क्योंकि पारसी Business के लिए बड़े मशहूर हुआ करते हैं। तो इसके बाद 1886 में आता है पल्लोनजी सोडा, इसके एक साल बाद आता है एर्देशिर सोडा, और वहीं 1889 में दिनशॉजी ने ड्यूक सोडा लॉन्च किया। India में इन्हीं ब्रांड्स में बड़ा कंपटीशन चल रहा था। और वहीं हम यूएस की बात करें तो कोक और Pepsi के बीच में कट थ्रोट कंपटीशन वहां चल रहा था। बहुत सारे ब्रांड्स और भी आते जा रहे थे। और अगर हम India की बात करें तो यहाँ पे इन ब्रांड्स के साथ तो कंपटीशन था, ये कुछ रीजनल प्लेयर्स भी थे, जैसे कि साउथ India में काली मार्क नाम का। टाइम बीतता गया और भारत 1947 में आज़ाद हो गया। और यहाँ पे कुछ रीजनल प्लेयर्स और कुछ बड़े प्लेयर्स के बीच में अभी भी सोडा के लिए फाइट चल रही थी। India में ज़्यादातर बंटा सोडा और कुछ soft ड्रिंक्स ही मिला कर रहे थे उस समय तक। लेकिन अब समय था कि नए प्लेयर्स के मार्केट में आने का, और Pepsi और Coca-Cola भारत में आने के लिए पूरी तरह से तैयार हो चुके थे। तो क्या वो भारत के मार्केट में सर्वाइव करते या यहाँ पे कुछ कंपटीशन उन्हें फेस करना था? आइए इसको समझने की कोशिश करते हैं। ये बिल्डिंग है पार्ले ग्लूको की, जिन्होंने भारत का सबसे फेमस बिस्किट पार्ले जी बनाया था। और साल 1949 में इन्होंने डिसाइड किया कि वो भी इस कोला मार्केट में एंट्री करने वाले हैं और उन्होंने अपना ब्रांड लॉन्च किया ग्लूको कोला। लेकिन यहाँ पे Coca-Cola ने उससे पहले ही अपना ट्रेडमार्क रजिस्टर कर लिया था, तो उन्हें प्रॉब्लम था इसकी वजह से। तो यहाँ पे पार्ले को अपना नाम चेंज करना पड़ा और पार्ले ने यहाँ पे अपना नाम रखा पार्ले कोला। लेकिन अभी भी Coca-Cola की प्रॉब्लम खत्म नहीं हुई थी। उन्होंने फिर और सारे फाइट्स किए India में और यहाँ पे पार्ले को अपना ब्रांड वापस लेना पड़ा। और अब तक यहाँ पे Coca-Cola भी मार्केट में आ चुका था भारत में, और इसके साथ ही साथ Pepsi भी India के मार्केट में आ चुका था। तो जो इसकी हम बात कर रहे थे कि दो बड़े जाइंट प्लेयर्स India में आ चुके थे पूरा मार्केट कैप्चर करने के लिए, लेकिन अभी भी एक इंडियन प्लेयर था जो कि हार मानने वाला नहीं था। ये हम बात कर रहे हैं पार्ले की। पार्ले ने अपना एक और नया ब्रांड लॉन्च किया गोल्ड स्पॉट नाम का, और इसको बच्चों में बहुत ज़्यादा पॉपुलर तुरंत हो गया क्योंकि पार्ले का एक ब्रांड पार्ले जी तो चल ही रहा था मार्केट में, तो बहुत ईजिली ये पॉपुलर हो गए। और वहीं अगर हम बात करें, Coca-Cola ने भी अपना India में मार्केट बनाना तैयार कर दिया था। धीरे धीरे ये भी India में फेमस होता जा रहा था और Pepsi भी अपनी मार्केट भारत में बनाता जा रहा था। लेकिन इस बार जो गोल्ड स्पॉट पार्ले ने लॉन्च किया था वो एक ऑरेंज ड्रिंक था, इसलिए बच्चों में खासा पॉपुलर हुआ था क्योंकि उसका कलर थोड़ा सा ऑरेंजिश था। और इस वजह से जो हम बड़ी फाइट एक देखने वाले थे Coca-Cola और Pepsi के बीच में भारत में, वो फाइट बदल गई थी Coca-Cola और पार्ले के बीच में। और Pepsi यहाँ पे कुछ पिछड़ता नजर आ रहा था इस भारत के बड़े मार्केट से। धीरे धीरे जब वो काफी लॉसेज में आने लगे तो Pepsi ने डिसाइड किया कि वो भारत का मार्केट अब छोड़ने वाले हैं। लेकिन पार्ले यहाँ पे अभी बिल्कुल भी नहीं रुकने वाला था। उन्होंने और ज्यादा कंपटीशन को आगे बढ़ाने की सोची और पार्ले ने यहाँ पे एक नया ब्रांड और लॉन्च किया, लिम्का। लिम्का मोस्टली फीमेल्स को देख के बनाया गया था और इसको फीमेल्स में काफी जल्दी पॉपुलर किया गया। और यहाँ पे इन्होंने अपनी गोल्ड स्पॉट की सेल्स बढ़ाने के लिए इन्होंने रेखा के साथ भी एक अपना फोटो शूट कराया, जो कि India मार्केट में निकालने के बाद काफी और ज्यादा फेमस होने लगा। तो यहाँ पे पार्ले अपनी और ज्यादा पकड़ बनाता जा रहा था Coca-Cola के सामने। अगर हम यहाँ पे पार्ले की स्ट्रैटेजी समझे तो Coca-Cola के सामने cola drink उन्होंने अब नहीं लॉन्च किया, क्योंकि उन्हें पता था कि अगर हम फेस टू फेस कंपटीशन करेंगे तो हम हार जाएंगे। तो यहाँ पे वो लिम्का नाम का व्हाइट ड्रिंक बना रहे थे, गोल्ड स्पॉट नाम का ऑरेंज ड्रिंक बना रहे थे, लेकिन अभी वो कोक टाइप का कोई भी चीज मार्केट में नहीं लेके आने वाले थे। लेकिन दोस्तों यहाँ पे मार्केट अभी चेंज होने वाला था और अब हम आ चुके थे 1973 तक। इस समय इंदिरा गांधी जी भारत के प्रधानमंत्री थी। ये साल भारत के लिए बड़ा मुश्किल भरा था क्योंकि उस समय भारत में सूखा पड़ा हुआ था, दुनिया में ऑयल की क्राइसिस चल रही थी, इसलिए हमारी इकोनॉमी बहुत ही वीक थी। तो इंदिरा गांधी को कुछ ऐसे स्टेप लेने थे जिससे कि इकोनॉमी को थोड़ी रिवाइव किया जा सके और भारत के बाहर पैसा थोड़ा कम जाए। तो यहाँ पे उन्होंने एक रूल पास किया कि कोई भी बाहरी कंपनी का भारत में स्टेक 40% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। और यहाँ पे अगर हम कोला मार्केट की बात करें तो पार्ले और Coca-Cola के बीच में एक बड़ी फाइट चल रही थी। कोक नंबर वन पे था, पार्ले अपने सेकंड नंबर पे बना हुआ था। तो इस नए लॉ का मतलब यह था Coca-Cola को अब आने वाले समय में अपना स्टेक घटा के 40% तक लेके आना था। Coca-Cola अभी डिस्कशन में ही था, गवर्नमेंट के साथ निगोशिएशन कर रहा था कि क्या और बेस्ट किया जा सकता है। उसी समय इंदिरा गांधी जी ने 1975 में यहाँ पे इमरजेंसी का अनाउंसमेंट किया।
भाइयों और बहनों, राष्ट्रपति जी ने आपातकाल की घोषणा की है।
इमरजेंसी के लगते ही भारत का पूरी तरह से इकोनॉमिक और पॉलिटिकल सिनेरियो चेंज हो चुका था। लेकिन पार्ले यहाँ पे अब भी पूरी तरह से कोशिश कर रही थी नंबर वन बनने के लिए और यहाँ पे उन्होंने अपना माजा लॉन्च किया। माजा हम सब ने जरूर पिया है और वो बहुत ही अच्छा एक ड्रिंक इनके तरफ से था। लेकिन यहाँ पे 1977 में इमरजेंसी खत्म करने की घोषणा की जाती है, फिर से भारत में इलेक्शन होता है और ये साल पूरी तरह से भारत की कोला इंडस्ट्री को चेंज करने वाला था।
नए इलेक्शन में जनता पार्टी की सरकार बन के आती है और मोरारजी देसाई जी यहाँ पे भारत के पहले नॉन कांग्रेसी प्रधानमंत्री बनते हैं। जनता पार्टी की सरकार पूरी तरह से एक नेशनलिस्ट गवर्नमेंट थी। ये इंडियन प्रोडक्ट्स के ऊपर ज्यादा फोकस करना चाहते थे और इस गवर्नमेंट के अंदर जॉर्ज फर्नांडिस इंडस्ट्री मिनिस्टर बनते हैं। जॉर्ज फर्नांडिस ने सोचा कि यहाँ से Coca-Cola को भारत से बाहर किया जाए, तो उन्होंने यहाँ पे दो नए लॉ बनाए कि किसी भी बाहरी कंपनी को अपना स्टेक 40% से कम रखना होगा और Coca-Cola को अगर भारत में रहना है तो उन्हें जो अपना सीक्रेट फ्लेवर है वो रिवील करना पड़ेगा इंडियन कंपनीज के साथ, क्योंकि इनको ये चीज पता था कि Coca-Cola कभी भी अपना सीक्रेट फ्लेवर रिलीज नहीं करेगी इंडियन मार्केट में, तो उन्होंने इतना हार्ड डिसीजन इसीलिए लिया था। Coca-Cola ने भारत में अपना पूरी तरह से ऑपरेशन बंद कर दिया। 22 फैक्ट्रीज बंद हो गई थी और 10,000 लोग करीब बेरोजगार हो चुके थे भारत में। यहाँ पे लोग पूरी तरह से प्रोटेस्ट कर रहे थे जॉर्ज फर्नांडिस के घर के सामने भी कि आप Coca-Cola को वापस लाइए, क्योंकि बहुत बड़ी एक पॉपुलेशन यहाँ पे जॉबलेस हो चुकी थी। जॉर्ज फर्नांडिस यहाँ पे India में अपील करते हैं कि भारत के 90% गांव में आज पीने का साफ पानी भी नहीं आता है और वहां तक Coca-Cola और Pepsi जैसी कंपनीज पहुंच गई हैं, तो क्या हमारे लिए आज जरूरी है Coca-Cola या Pepsi या साफ पानी? तो कुछ इस तरह की अपील जॉर्ज फर्नांडिस करते रह रहे थे। सरकार के सामने यहाँ पे ये भी दबाव था कि इन 10,000 लोगों को किसी तरह से कोई नौकरी दी जाए, लेकिन यहाँ पे कुछ बड़े-बड़े नए इश्यूज सामने आते जा रहे थे कि पंजाब से स्मगल होके कोक भारत में आ रही थी और वो 3 गुने रेट में बिकने लग रही थी। सरकार को पता था कि Coca-Cola का कुछ हमें अल्टरनेटिव देना होगा, तो यहाँ पे सरकार ने अपनी खुद की कोला ड्रिंक लॉन्च करी डबल सेवन। डबल सेवन का मतलब था कि इमरजेंसी का हटना और Coca-Cola का भारत से बाहर जाना। लेकिन यहाँ पे डबल सेवन का टेस्ट उतना अच्छा नहीं लगा लोगों को, लोगों को किसी भी तरह वो Coca-Cola से सिमिलर नहीं लग रहा था, इसीलिए गवर्नमेंट की बनाई हुई कोला मार्केट में फेल होती जा रही थी। तो यहाँ पे गवर्नमेंट ने प्योर ड्रिंक्स को कांटेक्ट किया कि गवर्नमेंट के साथ कोलैबोरेशन में वो एक्सपेंड करना चाहते हैं पूरी तरह से India में, लेकिन प्योर ड्रिंक्स चाहती थी कि वो खुद का अपना एक ड्रिंक निकाले और प्योर ड्रिंक्स ने मार्केट में यहाँ पे अपना कैंपा कोला लॉन्च किया, जो कि गवर्नमेंट की जो डबल सेवन थी उससे काफी ज्यादा पॉपुलर हो गया और मार्केट में काफी अच्छा कैंपा कोला ने मार्केट अपना बनाना चालू कर दिया था। लेकिन पार्ले को ये चीज अभी तक समझ में आ चुका था कि अब हमारे सामने भारत में कोई बड़ा प्लेयर नहीं है, तो पार्ले कुछ ऐसा करना चाहती थी कि वो सालों तक भारत के मार्केट पे राज कर सके, जो कि Coca-Cola का मार्केट खाली हुआ है उसको पूरी तरह से कैप्चर करना चाहते थे। पार्ले चाहती थी कि वो इंडियन इंग्रेडिएंट्स के साथ अपना ड्रिंक लॉन्च करे और यहाँ पे इन्होंने अपना एक नया ड्रिंक लॉन्च किया thumsUp. thumsUp में यहाँ पे इन्होंने बी नाम हटा दिया और thumsUp हो गया, ताकि वो चाहते थे कि नाम कुछ बदला जाए भारत में और उसका एक प्योर सक्सेस भारत में दिलाई जाए। जैसा पार्ले चाहती थी मार्केट में बिल्कुल वैसा ही हुआ। जैसे ही लॉन्च हुआ thumsUp, उसने यहाँ पे Coca-Cola की जगह पूरी तरह से ले ली और ये तुरंत मार्केट में हिट हो चुका था भारत के। अब यहाँ पे पूरी मार्केट की फाइट thumsUp और कैंपा कोला के बीच में थी।
कैंपा कोला ने यहाँ पे कई स्ट्रेटेजिक चेंजेस किए। उन्होंने अपने 200 सौ का प्राइस घटा दिया, लेकिन पार्ले यहाँ पे एग्रेसिव खेलना चाहती थी। वो चाहती थी कि भारत की वो लीडर बन जाए तुरंत। तो यहाँ पे उन्होंने अपना महाकोला लॉन्च कर दिया। उन्होंने 200 ml से बड़ी बॉटल लॉन्च कर दी उसी सेम प्राइस में। और ये एक अग्रेसिव मार्केटिंग थी जिसमें पार्ले फिर से सक्सेसफुल हुआ और पार्ले समय बहुत क्लोज था मार्केट लीडर बनने के भारत में। लेकिन यहाँ पे कुछ नए छोटे-छोटे प्लेयर्स भी आने लगे, जैसे कि टेरिडो नाम का ब्रांड आने लगा, उसके बाद डिक्सी कोला आने लगा और साथ ही कुछ रीजनल प्लेयर्स भी मार्केट में आने लगे, जैसे कि बोवोटो और सोसियो। और इसी नई मार्केट की अपॉर्चुनिटी को देखते हुए यहाँ पे विजय माल्या ने भी अपना कोला लॉन्च किया, थ्रिल कोला नाम का। यहाँ पे पार्ले को समझ में आ रहा था कि अब रीजनल प्लेयर्स बहुत बढ़ते जा रहे हैं, तो अपनी उन्हें ब्रांडिंग ऐसी करनी थी कि वो मार्केट के टॉप लीडर बन जाए। तो यहाँ पे उन्होंने कुछ एडवर्टीजमेंट कैंपेन्स मार्केट में लॉन्च किए। सबसे पहला इन्होंने जिंग थिंग नाम का एक एड कैंपेन लॉन्च किया अपने गोल्ड स्पॉट के लिए, जो कि टारगेटेड था यूथ के लिए। और उसके बाद lime and lemony ad campaign launch किया गया लिम्का के लिए सलमान खान के साथ। और इसके साथ यहाँ पे पार्ले ने एक और ड्रिंक लॉन्च किया सिट्रा नाम का, जिसका यहाँ पे थीम था कि सुपर कूलर, बहुत ज्यादा ठंडा ये ड्रिंक के नाम से मार्केट में इसको लॉन्च किया गया।
Citra Super Cooler.
पार्ले यहाँ पे नए नए एडवर्टीजमेंट कैंपेन्स निकाल रही थी। एक बहुत अच्छा एडवर्टीजमेंट कैंपेन उन्होंने फिर लाया टेस्ट द थंडर, जो कि आज भी बड़ा ही फेमस इनका एड कैंपेन है। कोका कोला के बाहर जाने के बाद PepsiCo फिर समझ में आ रहा था कि भारत में स्पेस बहुत खाली है, तो उन्होंने फिर इंडियन गवर्नमेंट को अप्रोच किया कि वो आरपी गोयनका ग्रुप के साथ मिलकर भारत में कोला नया लॉन्च कर दे। लेकिन इंडियन गवर्नमेंट ने उसे फिर से रिजेक्ट कर दिया और वो नहीं चाहते थे कि दूसरे ब्रांड Pepsi और Coca-Cola जैसे भारत में फिर से लौट के आए। अब दोस्तों यहाँ पे पार्ले पूरी तरह से अनडिस्प्यूटेड किंग बन चुका था India मार्केट का और thumsUp के पास करीब India का 70% मार्केट शेयर था। और दोस्तों अब तक साल आ चुका था 1987 का और ये साल बड़ा ही इंपॉर्टेंट होने वाला था India के कोला इंडस्ट्री के लिए फिर से, क्योंकि यहाँ पे राजीव गांधी की सरकार थी और उन्होंने अलाउ कर दिया था Pepsi को India के मार्केट में एंटर होने के लिए। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्यों फिर से अलाउ किया गया, तो इसको समझने की अगर हम कोशिश करें तो उन्नीस सौ चौरासी में जब यहाँ पे उनकी सरकार बनी थी राजीव गांधी जी की, तो उन्होंने देखा कि India में जॉबलेस बहुत ज़्यादा पॉपुलेशन है, जॉब्स की बड़ी कमी है, तो उन्होंने सोचा कि India में प्राइवेटाइजेशन हमें और ज़्यादा बढ़ाना चाहिए। और इसी को देखते हुए उन्होंने टाटा ग्रुप के साथ मिलकर Pepsi को अलाउ कर दिया पंजाब में मार्केट में आने के लिए। और यहाँ पे इनसे एक नियम भी पास कराया गया कि करीब 14 मिलियन डॉलर की Pepsi India में इन्वेस्टमेंट करेगी, वो जॉब्स प्रोवाइड करेगी और उसका करीब 39% स्टेक होगा इस कंपनी के अंदर। और इस तरह से Pepsi India के मार्केट में एंटर हो चुकी थी। लेकिन यहाँ पे जॉर्ज फर्नांडिस फिर से शांत नहीं बैठने वाले थे। उन्होंने Pepsi को चेतावनी दी कि जिस तरह से हमने Coca-Cola को भारत से बाहर किया था, अगर तुम भारत में वापस आते हो तो हमारी सरकार फिर आने वाली है और हम फिर से तुम्हें भारत से निकाल फेंकेंगे।
PepsiCo यहाँ पे लेकिन बड़ा मार्केट दिख रहा था, क्योंकि India में उस समय करीब तीन बिलियन soft ड्रिंक्स लोग खरीद रहे थे पूरे साल में, तो इतना बड़ा मार्केट कोई कंपनी नहीं छोड़ सकती है। तो इस डर के आगे भी इस कंपनी ने भारत में ऑपरेशन अपना चालू ही रखा। लेकिन दोस्तों पॉलिटिक्स भारत में फिर चेंज होती है और फिर सरकार बदल जाती है। यहाँ पे भारत में फिर से इलेक्शन होता है, कांग्रेस सरकार नहीं बना पाती है और वीपी सिंह माइनॉरिटी गवर्नमेंट बना लेते हैं भारत में। अब यहाँ पे लोग ये सोच रहे थे कि जॉर्ज फर्नांडिस को कौन सा यहाँ पे मंत्रालय मिलने वाला है, क्योंकि इसी से यहाँ पे Pepsi का भारत में भविष्य डिसाइड होना था। Pepsi अभी तक अपने बॉटल्स बना चुकी थी और काफी बड़ा इन्वेस्टमेंट कर चुकी थी, लेकिन Pepsi को यही डर था कि हमें फिर से भारत से न निकाल फेंक दिया जाए। दोस्तों ये सिनेरियो अब तक भारत का चेंज हो चुका था, क्योंकि यहाँ पे भारत कैश क्रंच की तरफ वापस जा रहा था। भारत में इकोनॉमिकली भारत काफी ज्यादा वीक हो चुका था और यहाँ पे अमेरिका ने भी भारत के लिए एक कमेटी बना दी थी कि भारत का ट्रेड बिहेवियर कैसा है, इस पे काफी एनालिसिस चल रहा था और दुनिया में बातें चल रही थी। वीपी सिंह की गवर्नमेंट को यह पता था कि अगर हमने यहाँ पे Pepsi को बाहर किया तो भारत के रिलेशन यूएस से और दुनिया में ट्रेड रिलेशन थोड़े खराब हो सकते हैं। तो वीपी सिंह ने यहाँ पे Pepsi को अलाउ किया कि आप मार्केट में बने रहिए और इंडियन मार्केट में आप ऑपरेट करिए। Pepsi को भारत में हरी झंडी मिलने के बाद Coca-Cola ने दोबारा भारत में आने के लिए अप्लाई किया, लेकिन भारत सरकार ने उन्हें फिर से रिजेक्ट कर दिया और दूसरी एक अमेरिकन कंपनी डबल कोला को भारत में आने के लिए अलाउ किया गया और उनसे कहा गया कि वो एक सर्टेन पीरियड ऑफ टाइम तक वो अपना प्रॉफिट भारत से नहीं निकाल सकते हैं। इसके बाद Pepsi भारत में ऑपरेट करना शुरू कर देती है और साथ में डबल कोला यहाँ पे काम कर रहा होता है। Pepsi India के स्नैक्स मार्केट में भी एंटर करती है, Pepsi अपना मिरिंडा लॉन्च करने जाती है, Pepsi अपना सेवन अप लॉन्च करने जाती है। ये साल था 1990। Pepsi ने यहाँ पे अपना ब्रांड नेम रखा था Pepsi एरा, जो कि भारत में काफी ज्यादा उसके खिलाफ प्रोटेस्ट होने लगा क्योंकि विदेशी नाम भारत में नहीं रखा जाना था। अब इसके बाद काफी सारी बॉटल्स बन चुकी थी Pepsi को। Pepsi को एक मिलियन डॉलर लगे पूरा क्रैश करने में, जितना कुछ उन्होंने बॉटल्स बनाए थे और नई बॉटल्स बनाने में। और इस बार Pepsi की रीब्रांडिंग करी गई Pepsi लहर। वहीं विदेशी प्लेयर्स को भारत में आते देख पार्ले भी यहाँ चुपचाप नहीं बैठने वाला था, क्योंकि उन्हें भी अपनी पोजीशन होल्ड करके रखनी थी। तो पार्ले ने यहाँ पे अपनी जो ड्रिंक्स थी लिम्का, उसको रीब्रांडिंग करना चालू कर दिया इंडियन मार्केट्स में और उन्होंने लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स बनाना चालू कर दिया। मतलब वो कुछ ऐसा था कि भारत के जो भी प्लेयर्स कुछ बड़ा रिकॉर्ड बनाते हैं उनका एक डॉक्यूमेंटेशन करना, जो कि आज के डेट में आप लिम्का बुक ऑफ रिकॉर्ड्स के नाम से जानते थे। लेकिन दोस्तों समय कुछ बहुत तेजी से बदल रहा था और नाइनटीन नाइंटीज़ के एंड तक भारत की पोजीशन फाइनेंशियली बहुत खराब होती जा रही थी और India फॉरेन एक्सचेंज के क्राइसिस में आता जा रहा था। समय ये आ गया कि भारत को लोन लेना पड़ा अपने 100 टन सोने देकर। तो कुछ ऐसा चल रहा था और उसी बीच में सरकार एक बार फिर बदलती है 1991 के मिड में और पीवी नरसिम्हा राव कांग्रेस के यहाँ पे प्रधानमंत्री बनते हैं। इन्होंने गवर्नर रखा यहाँ पे मनमोहन सिंह जी को, जो कि हमारे प्रधानमंत्री भी रह चुके हैं। नरसिम्हा राव जी जानते थे कि मुझे भारत में ऐसा गवर्नर इस समय चाहिए जो पूरा भारत का सिनेरियो चेंज करने का दम रखता हो, और वो दम उस समय भारत में मनमोहन सिंह जी में ही था। उनको यहाँ पे गवर्नर बनाने के बाद अगला जो स्पीच होता है उनका पार्लियामेंट के अंदर, उसमें मनमोहन सिंह जी पहली लाइन बोलते हैं कि उसको कोई कभी नहीं रोक सकता जिसका समय आ चुका हो, और यहाँ पे वो कहना चाहते थे कि भारत का समय आ चुका है।
That the social and economic transformation of India had to take place in the framework of an open society.
और भारत ने लिबरलाइजेशन का यहाँ पे शुरुआत करना चालू किया। इसका मतलब था कि किसी भी विदेशी कंपनी को पहले 40 परसेंट तक भारत में स्टेक रखना अलाउ था, जो कि बढ़ा के 51 परसेंट तक कर दिया गया। अब इससे बाहरी प्लेयर्स को भारत में आने का रास्ता बहुत साफ हो चुका था और Coca-Cola को यहाँ समझ में आ गया था कि उनका दिन वापस आ चुका है अब भारत में। इधर भारत में पार्ले और Pepsi के बीच में एक बड़ा कंपटीशन चल रहा था। Pepsi यहाँ पे thumsUp को बोल रही थी कि तुम्हारा जो टेस्ट है वो एकदम मेडिसिन जैसा है, और इधर thumsUp Pepsi को बोल रहा था तुम्हारा जो टेस्ट है वो तो बच्चों के लिए है। तो इस तरह से आपस में कंपटीशन काफी ज्यादा चलता जा रहा था, लेकिन बड़ा प्लेयर अपनी तैयारी कर रहा था भारत में फिर से नंबर वन बनने के लिए। Coca-Cola भारत में एंट्री कर रहा था और उसने लिखा यहाँ पे कि हैप्पी टू बी हेयर। 16 साल बाद Coca-Cola भारत में वापस आ चुका था। Coca-Cola जब भारत में आया तो उन्होंने सबसे पहले अपनी ब्रांडिंग करनी चालू की और कुछ शॉप्स पे और अलग-अलग जगहों पे उन्होंने अपना कलर पुतवाना चालू कर दिया, रेड कलर का, जहां पे Coca-Cola लिखा रहता था, ताकि इंडियंस को ये पता चल सके कि Coca-Cola India में वापस आ गया है। काफी कोशिश कर रही थी Coca-Cola, लेकिन वो पार्ले को कहीं भी बीट नहीं कर पा रही थी। वो कोई भी एक ऐसा सॉफ्ट कॉर्नर पार्ले का खोजने की कोशिश कर रहे थे और अंत में उन्हें वो सॉफ्ट कॉर्नर मिल भी गया, क्योंकि India में 62 प्लांट्स थे पार्ले के, जहां पे पार्ले की यहाँ पे thumsUp बना करती थी, जिसमें कि सबसे बड़ा फ्लॉ ये था कि पार्ले उसमें से सिर्फ 4 ओन करती थी, बाकी जो 58 थे वो फ्रेंचाइजी थे, मतलब किसी दूसरे के थे, वो पार्ले के लिए काम करते थे। Coca-Cola को यहाँ पे दिख गया मौका और उन्होंने उन फ्रेंचाइजी से कांटेक्ट किया और कुछ ज्यादा उन्हें प्रॉफिट देने की बात करी और सारे फ्रेंचाइजी चले गए Coca-Cola के साथ। और रातों रात यहाँ पे thumsUp मार्केट से गिरना चालू हो गई, क्योंकि मार्केट में डिमांड थी और डिमांड सप्लाई पूरी हो ही नहीं पा रही थी। पार्ले की हालत भारत में कुछ ऐसी होती गई कि मार्केट में काफी बड़ा डिमांड है और पार्ले कहीं से सप्लाई ही नहीं कर पा रही थी। समय कुछ ऐसा आ गया कि पार्ले के पास पैसे ही नहीं बचे और एट लास्ट उन्हें Coca-Cola को पूरा जो thumsUp और पार्ले का ये जो soft drink का मार्केट था वो 60 मिलियन डॉलर में सेल करना पड़ा और रातों रात Coca-Cola भारत की सबसे बड़ी कंपनी बन गई। इस तरह से बड़ी ब्रांड्स अपने मार्केट चेंज कर दिया करते हैं जिस भी कंट्री में जाते हैं। लेकिन यहाँ पे एक बड़ा लेसन अभी Coca-Cola के लिए बचा था, स्टोरी अभी खत्म नहीं हुई है। अभी तो यहाँ पे Coca-Cola को कुछ और प्रॉब्लम फेस करना बाकी था। अभी तो मार्केट यहाँ पे thumsUp के साथ भी एक लड़ाई बड़ी होनी थी। Coca-Cola यहाँ पे पूरी तरह से पार्ले को ब्रांड को खत्म करके अपने ब्रांड को ऊपर लाना चाहती थी। तो सबसे पहले उन्होंने गोल्ड स्पॉट को बदल के फैंटा कर दिया और यहाँ पे उन्होंने लिम्का को मार्केट से वापस लिया और स्प्राइट लॉन्च कर दिया। लेकिन उनकी सबसे बड़ी कोशिश थी कि वो thumsUp को मार्केट में बंद करें और Coca-Cola को और ज्यादा आगे करें। यही करना इन्होंने चालू किया और मार्केट में काफी कमी होने लगी thumsUp की। इधर अगर दूसरी साइड देखें तो Pepsi अपना मार्केट भारत में बहुत तेजी से बढ़ाता जा रहा था और यहाँ पे कोक अपना रीब्रांडिंग करने के ही चक्कर में लगा हुआ था। दोनों कंपनीज के बीच में फाइट चल रही थी और उसी समय 1996 का वर्ल्ड कप आ रहा था। तो अब यहाँ पे Pepsi और कोक के बीच में बड़ी फाइट चलने लगी, ऑफिशियल स्पॉन्सर कौन बनता है। कोक के पास काफी पैसे थे तो Coca-Cola यहाँ पे ऑफिशियल स्पॉन्सर बन जाती है और यहाँ पे Pepsi को एक बड़ा झटका लगता है क्योंकि ऑफिशियल स्पॉन्सर हमेशा आगे निकल जाया करता है। लेकिन Pepsi तो हार मानने वाले में से नहीं थी।
तो यहाँ पे उन्होंने अपना एक नया एड कैंपेन लॉन्च किया, नथिंग ऑफिशियल अबाउट इट, और ये एड कैंपेन India में बड़ा पॉपुलर हो गया। ऑफिशियल स्पॉन्सर कोक था, लेकिन यहाँ पे ट्रैक्शन किसको मिला, लोग देखना किसे चालू कर दिए, यहाँ पे Pepsi को। इधर Pepsi अपना भारत में काफी बड़ा मार्केट तैयार करता जा रहा था और उन्होंने अपने आप को thumsUp का सब्स्टिट्यूट दिखाना मार्केट में चालू कर दिया था। तो वो भारतीय जो thumsUp काफी पसंद किया करते थे वो Pepsi की तरफ मूव करने लगे। Coca-Cola को यहाँ पे ये बात समझ में आई कि thumsUp को मार्केट से वापस लेना इनकी सबसे बड़ी गलती हो रही है। तो उन्होंने thumsUp को फिर से भारत के मार्केट में लाया और उन्होंने Pepsi के कंप्यूटर के तरह यहाँ पे thumsUp को दोबारा प्रोजेक्ट करना चालू किया। और वहीं उन्होंने अपनी दूसरी गलती भी सुधारी, 2000 के साल में उन्होंने लिम्का को भी वापस ले आया मार्केट में। और सालों तक thumsUp भारतीय मार्केट में सबसे बड़ी प्लेयर बनी रही, जो कि पार्ले ने कभी शुरू किया था और बाद में यहाँ पे कोक ने उसे एक्वायर कर लिया था। 2013 के साल में स्प्राइट ने यहाँ पे thumsUp को बीट किया, जो कि Coca-Cola का ही एक ब्रांड था, और उसके बाद यहाँ पे स्प्राइट नंबर वन ब्रांड बनने लगा। आज की डेट में कोक का India में 50% मार्केट से ज्यादा है India के बेवरेज इंडस्ट्री में। लेकिन दोस्तों वो ब्रांड सबसे ज्यादा India में चला जो कि इंडियन इंग्रेडिएंट से बना था, thumsUp। आज की डेट में काफी लोकल प्लेयर्स India में कोशिश कर रहे हैं कि वो बेवरेज इंडस्ट्री में आने की कोशिश करें, और लोकली आप देखेंगे कि बहुत सारे ब्रांड हैं और इस मार्केट में एक बड़ा स्पेस आज भी खाली है, क्योंकि कुछ ही ब्रांड्स के हाथ में यहाँ पे बड़ी कमान है। आज की डेट में हजारों रीजनल प्लेयर्स हैं India में जो कि अपना मार्केट छोटा-छोटा क्रिएट करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कोई नहीं जानता है आज से 10 साल बाद कोक टॉप पे रहेगा या Pepsi टॉप पे रहेगी या कोई नया ब्रांड आ जाएगा। तो यहाँ पे आपके लिए भी एक बड़ी अपॉर्चुनिटी है इंडियन मार्केट में, क्योंकि बेवरेज इंडस्ट्री अभी काफी ज्यादा खाली पड़ी है और लोग नए-नए ड्रिंक्स काफी पसंद करते हैं। तो आपको ये Documentary कैसी लगी जिसमें काफी सारा पॉलिटिक्स था, काफी सारी ईगो थी और एक बड़ा कंपटीशन था और कुछ बड़ी बिजनेस लर्निंग्स थी। तो आप कमेंट ऑप्शन में लिख के बताइए कि इस Documentary में आपको कैसा लगा। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन भी प्रेस करिएगा।